BITSAT 2022 के फ़र्स्ट अटेम्प्ट के लिए अब केवल आपके पास आखिरी वीक रह गया है। तो यहाँ पे आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने जो है Mock test देना भी शुरू कर दिए होंगे, लेकिन उनके जो है उतने बढ़िया स्कोर नहीं आ पा रहे हो, वो जितना मतलब टारगेट एम रख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप कम से कम टारगेट रखते हैं कि यार 300 नंबर तक पहुँच पाए, तो क्या ये चीज जो है पॉसिबल है? हमें आखिरी हफ्ते में किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, किस तरीके से जो है सब्जेक्ट वाइज आपको जो है लास्ट टाइम पे उन चीजों से रिवाइज करना चाहिए। तो यहाँ पे हर चीज को जो है हम अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज ये हो जाती है कि अब आपको JEE Mains के फ़र्स्ट अटेम्प्ट के रिजल्ट के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है। आप में से जिन स्टूडेंट्स ने भी पेपर ऑलरेडी दे चुके हैं तो यार वो भूल जाइए कि पेपर आपका कैसा हुआ, क्योंकि दोनों ही एग्जाम्स कंप्लीटली डिफरेंट है। और साथ ही साथ जो आने वाली शिफ्ट्स में अभी देंगे तो वो लोग भी यार बस सिंपली पेपर दीजिए और लग जाइए BITSAT की तैयारी में, आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे हमने कई सारे ऐसे केसेस देखे हैं कि जिन स्टूडेंट्स के JEE Mains में 100 120 के आसपास आते थे, बट उन्होंने BITSAT में 270 प्लस नंबर लाए, या फिर जो है JEE Mains में उनके 180 प्लस भी आ जाते थे, बट BITSAT में 270 का बैरियर भी जो है वो क्रॉस नहीं होता था। तो आखिर ऐसी क्या चीज थी जो कि इन दोनों एग्जाम्स को इतना ज्यादा डिफरेंट बना देती है? तो सबसे पहले अगर हम इस चीज पे नजर डालें तो देखिए JEE Mains में क्या रिक्वायरमेंट रहती है कि आप लोग जो है कॉन्सेप्ट से अच्छे तरीके से फैमिलियर हो, आपको कम से कम डिटेल में चीजें पता होनी चाहिए। हो सकता है कि डेरिवेशन के बीच से ही जो कुछ कॉन्सेप्ट उठ के आ जाए, लेकिन BITSAT में ये चीज होती है कि अगर आपके जो कॉन्सेप्ट भी क्लियर है, आपको फॉर्मूलेस ऊपर ऊपर से पता है, आपको उनका एप्लीकेशन अच्छे तरीके से पता है, तो यहाँ पे एकदम डिटेल में चीजें आपसे नहीं मांगते, मॉडरेट लेवल पे भी तैयारी जो है आपके काम आती है। अब JEE Mains में आपको जो है स्पीड एकदम ऐसा नहीं है कि बहुत ही हाई की जरूरत है, आपको अगर मॉडरेट लेवल भी स्पीड है तो आपका काम हो जाता है। आपको क्वेश्चंस के प्रति सिलेक्टिव रहना पड़ता है, कुछ क्वेश्चन से भी जो है अगर आप एक अच्छे खासे परसेंटाइल ला सकते हैं, बट BITSAT में ये चीज नहीं है। BITSAT में आपको स्पीड काफी ज्यादा चाहिए, साथ ही साथ आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना पड़ता है ताकि आप एक बहुत बढ़िया स्कोर ला पाए। और JEE Mains में एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पे भी हायर एक्यूरेसी चाहिए क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो रहती है, साथ ही साथ BITSAT में भी हमें एक्यूरेसी हायर चाहिए। लेकिन JEE Mains में ये चीज होती है कि आपको थोड़ी सी रिस्क कम रहती है, आपको पर क्वेश्चन जो है प्लस फोर मिलते हैं अगर आपका आंसर जो है वो करेक्ट रहा, और माइनस वन ही होता है अगर आपका जो है आंसर गलत हुआ। लेकिन BITSAT में जो है आपको प्लस थ्री मिलते हैं अगर क्वेश्चन करेक्ट हुआ, और माइनस वन हो जाते हैं अगर आपका जो है आंसर गलत हुआ। तो यहाँ पे आप ये चीज जो है सिंपली समझ रहे हैं कि ज्यादा रिस्क यहाँ पे BITSAT में है, ठीक है, कम मार्क्स जो है अवार्ड हो रहे हैं आपको, और उसी के रेशियो में जो है नेगेटिव मार्किंग थोड़ी सी ज्यादा हो गई है। तो ये चीज का हमें खास ख्याल रखना है कि आपको एक्यूरेसी जो है अच्छी रखनी पड़ेगी BITSAT के लिए। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर अगर जो है हम कंपैरिजन में देखें तो वो स्पीड वाला हमें दिख रहा है। JEE Mains का पेपर में जहां की आपको सिर्फ 75 क्वेश्चंस करने रहते हैं 180 मिनट्स में, जबकि BITSAT में आपको टोटल 150, 130 क्वेश्चंस करने रहते हैं 180 मिनट्स के अंदर। तो यहाँ पे मैटर बहुत ज्यादा स्पीड करती है। अब आखिरी टाइम पे आप अपनी स्पीड को और ज्यादा एनहेंस या फिर इंप्रूव किस तरीके से कर सकते हैं, तो तीन फैक्टर आपके लिए जो है मेजर रोल प्ले करेंगे।
सबसे पहला फैक्टर हो जाता है हमारा Mock टेस्ट, ठीक है। तो Mock टेस्ट अगर आप लास्ट टाइम पे अच्छे तरीके से नहीं लगाएंगे तो यार आपको जो है ज्यादा फायदा नहीं मिलने वाला, क्योंकि आपको Mock टेस्ट से ही पता चलेगा अभी आप एक्चुअली कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो और किस तरीके से आप अपनी स्पीड को और ज्यादा जो है इंप्रूव कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको सारे फॉर्मूलेज जो है वो अच्छी तरीके से रिवाइज रहने चाहिए, क्योंकि वहां पे आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा कि कोई भी फॉर्मूले को बैठकर आप जो है रिवाइज कर पाए। तो जितने भी जो है फॉर्मूलेस आप अपने दिमाग में याद रखिए, आपके पास अगर शॉर्ट नोट्स है तो उसके थ्रू उन्हें याद रखिए, ठीक है। ये चीज जो है आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगी। तीसरी चीज हो जाती है स्मार्ट ट्रिक्स। BITSAT में आपको कहीं ना कहीं ऑल्टरनेटिव अप्रोचेस पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन को हो सकता है एक नॉर्मल स्टूडेंट जो है एक सिंपल अप्रोच से करे, बट अगर स्टूडेंट को उसके लिए जो है एक स्मार्टर अप्रोच पता है तो वो उसे सेकंड्स में सॉल्व करके दूसरे क्वेश्चन पे जो है मूव ऑन कर सकता है। एंड BITSAT एक ऐसा पेपर है जहां पे स्मार्ट अप्रोचेस आपको बहुत ज्यादा काम आते हैं। तो अब एक चीज आपके जो है सवाल आपके दिमाग में आ रहा होगा कि किस तरीके से आपको ये जो चीजें इनसे रेलिवेंट मटेरियल मिल सकता है। तो यहाँ पे हमारी वेबसाइट पे अगर आप जो है विजिट करेंगे तो आपको जो है Mock टेस्ट भी वहीं के वहीं अवेलेबल रहेंगे, सेट ऑफ 20, सेट ऑफ 10, सेट ऑफ 5 के अंदर। साथ ही साथ हमारा जो LR English का बैच है उसमें आपको लॉजिकल रीजनिंग एंड इंग्लिश का जो है सेक्शन बहुत अच्छे से कराया गया है। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल है जो कि PCM को लेकर तो कॉन्फिडेंट है बट LR English को लेकर उन्हें कोई आइडिया नहीं है। साथ ही साथ हमने शॉर्ट नोट्स भी आपके लिए प्रिपेयर करके रखे हैं, जहां पे जो है ये लास्ट टाइम पे जो मैं फॉर्मुलेस की बात कर रहा था ना, वो सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मुले शॉर्ट नोट्स में इंक्लूडेड है। तो इनकेस अगर आपने नहीं बनाए तो आप इनको भी देख सकते हैं। बाकी क्वेश्चन बैंक एंड डीपीपीज जो है आपको और BITSAT रेलिवेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने में हेल्प करेगी। तो ये सारी चीजें हमारी वेबसाइट 10Q challenge dot in पे अवेलेबल है, तो आप वहां पे जरूर चेक कर सकते हैं। अब हम अगर बात करें, यहाँ पे आपने जैसा कि देखा होगा मैंने LR English के बारे में बोला। यार LR और इंग्लिश जो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन हो जाता है, क्योंकि इस बार उसका जो वेटेज है हमारे BITSAT के पेपर में वो 90 मार्क्स का है। तो 90 आउट ऑफ 390 जो है आपका पूरा एक गेम ही चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे LR English को आप बिल्कुल भी हल्के में नहीं ले सकते। अब अगर मैं बात करूं कि LR को जो है आप किस तरीके से तैयार कर सकते हैं, तो LR के लिए देखिए ये करिए कि अभी जितना भी टाइम बचा है रोज का अगर आप आधा घंटा भी उसमें इन्वेस्ट करेंगे, क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो आपका काम बन सकता है। यहाँ पे आप एनटीएसई एक एग्जाम होती है जिसके जो है मैट वाले सेक्शन के आप क्वेश्चंस को रेफर कर सकते हैं, मेंटल एबिलिटी टेस्ट, या फिर ऑनलाइन भी जो है और चीजों को आप सर्च कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है इंग्लिश में अगर आप देखें तो रोज आप इंग्लिश न्यूज़पेपर के डेली एक दो आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं। इसके थ्रू जो है आपकी स्पीड इंप्रूव होगी, रीडिंग स्पीड बढ़ जाएगी कि यार फटाफट लाइंस किस तरीके से पढ़ना है। साथ ही साथ जो है आपका वोकैब भी इंप्रूव हो जाएगा। बाकी ग्रामर के क्वेश्चंस जो है वो ईजी ही रहते हैं, तो अगर आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग भी है ग्रामर रूल्स की तो आपका जो है काम यहाँ पे बन जाएगा। अब ये सब चीजें जो है थोड़ा सा ढूंढने में एफर्ट्स लगते हैं, बट अगर आप पूरा स्ट्रक्चर्ड वे में चाहते हैं तो आप जो है हमारे LR English के बैच को जरूर चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है हमने एक वीडियो भी बना के रखा था जहां पे आपको बताया गया था कि कौन से सेक्शन पे आपको ज्यादा फोकस करना है LR और इंग्लिश में। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपको जो है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जो है इसे चेक कर सकते हैं।
अब हम आते हैं बाकी तीनों सब्जेक्ट्स पे जो कि हो जाते हैं हमारे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स। तो आखिरी टाइम में, आखिरी एक हफ्ते में उन हम जो है क्या चीजें उनमें कर सकते हैं, किस तरीके से हमें जो है कौन से मटेरियल को रेफर करना चाहिए, वो सब चीजें जो है मैं अब आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम फिजिक्स में देखें तो देखिए फिजिक्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये हो जाती है कि आपको सारे फॉर्मूले से एक बार बैठ के जो है अच्छे तरीके से रिवाइज करना है, क्योंकि आप एक भी जो है सिंगल सेकंड भी जो है वेस्ट नहीं कर सकते मेन पेपर में कि किसी चीज को आप वहां पे बैठ के डिराइव कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रोजेक्टाइल मोशन के हम जो है रेंज का, आपके मैक्सिमम हाइट का, या फिर जो है टाइम ऑफ फ्लाइट का, इन सब के जो है अगर हम फॉर्मुलेस देखें तो ये आप वहां पे बैठ के डिराइव नहीं करेंगे, बल्कि ये फॉर्मुलेस आपको डायरेक्ट याद रहना चाहिए। वहां पे क्वेश्चन में जो है आपको सिंपली पैरामीटर्स दिए होंगे, उन पैरामीटर्स की वैल्यूज आपको इंसर्ट करनी होगी और आपका आंसर निकल आएगा। देन यहाँ पे एक और चीज है कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ का अगर हम वेटेज की बात करें तो वो लगभग जो है सिमिलर सा रहता है, इसलिए आप कोई भी पोर्शन को जो है हल्के में नहीं ले सकते। JEE Mains में ये होता है कि हायर वेटेज टॉपिक्स आपको एक स्पेसिफिक दिए रहते हैं, ऐसा लगता है कि कुछ टॉपिक्स तो ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है तो उन पे ही आप फोकस करते हैं, बट यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, सभी का लगभग इक्वल वेटेज होता है क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा है तो हर एक से कुछ ना कुछ क्वेश्चन डल ही जाता है। और लास्ट टाइम पे अगर मैं बात करूं तो आप जो है एससीबी रेफर कर सकते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव वन और टू के जो आपके क्वेश्चंस हो गए, साथ ही साथ वर्कड आउट एग्जांपल्स को देख लीजिए, तो ये लास्ट टाइम में आपको रिवीजन के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेंगे। और एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स भी सॉल्व कर लीजिए, ठीक है ना। तो ये चीजें जो है आप आखिरी समय पे देख सकते हैं। बाकी आपने जो खुद के शॉर्ट नोट्स अगर प्रिपेयर करके रखे हैं जहां पे आप फॉर्मुलेस को देख सकते हैं, तो वो भी आपके लिए जो है बेनिफिशियल रहेंगे। अब अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में भी आपको लास्ट टाइम पे जो है सारे फॉर्मुलेस और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए फिजिकल केमिस्ट्री से रिलेटेड। तो फिजिकल केमिस्ट्री में मोस्टली जो है हमारे फॉर्मुलेस इन्वॉल्व रहते हैं और न्यूमेरिकल्स भी वहीं के उठ के आते हैं, तो उनके बारे में आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। देन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अगर हम बात करें तो सारी नेम रिएक्शंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी एनसीईआरटी बुक में दी है। साथ ही साथ रिएजेंट टेस्ट हो जाते हैं, ठीक है ना, कि ये वाला कंपाउंड ये टेस्ट शो करता है, ये नहीं करता है, वो सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपके ट्रेंड रिलेटेड क्वेश्चंस काफी सारे आते हैं कि भाई इनको बॉइलिंग पॉइंट ऑर्डर में जमा दो या इस टाइप के क्वेश्चन, तो वो चीजें भी यार आपके गिवन रहती है एनसीईआरटी में, तो वो सब चीजें देख लीजिए। एक्सेप्शंस पे भी नजर रखिएगा, ठीक है ना, एक्सेप्शंस रिलेटेड भी क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, स्ट्रक्चर्स भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी जो है आपको इसी तरीके से देखना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो वेटेज है वो थोड़ा सा स्लाइटली ज्यादा होता है इनऑर्गेनिक और फिजिकल केमिस्ट्री के लिए, मतलब फिजिकल केमिस्ट्री के मुकाबले, लेकिन आप जो है किसी भी चीज को इग्नोर नहीं कर सकते। जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि यार BITSAT में नंबर ऑफ क्वेश्चंस थोड़े से ज्यादा है हमारे, तो सारी ही चीजें हमारे लिए लगभग इंपॉर्टेंट हो जाती है। और लास्ट टाइम पे जो है यहाँ पे एनसीईआरटी से अच्छी कोई बुक नहीं है, ठीक है, एनसीईआरटी को रेफर करिए, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स को और सॉल्व कर लीजिए। मैथ्स में अगर हम बात करें तो देखिए मैथ्स में भी आपको सारे फॉर्मुलेस पता होनी चाहिए और जो वैल्यूज मतलब ऐसी रहती है ना कि हम एग्जाम में कभी-कभी सोच लेते हैं कि निकाल लेंगे, वो सब भी आपको डायरेक्टली रिमेंबर्ड रहना चाहिए। जैसे कि साइन 18 डिग्री हो गई, साइन 15 डिग्री हो गई, तो इनको जो है आप एग्जाम में निकाल नहीं सकते हो। ऐसी ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज आपको डायरेक्ट याद रहनी चाहिए।
किसी फंक्शन की जो है मैक्सिमम मिनिमम वैल्यूज ये सब याद रहनी चाहिए। देन डोमेन रेंज उनकी पता होनी चाहिए। अब जैसे कि for example number of diagonals की अगर हम बात करें तो आप क्या करते हैं, आप जो है दिमाग में सोचेंगे वहां पे कि अच्छा एक पॉलीगन है उसकी मुझे नंबर ऑफ डायगनल्स निकालना है, तो मैं क्या फॉर्मूला लगाऊंगा, मैं एन सी टू कर दूंगा, उसमें से नंबर ऑफ साइड्स को माइनस कर दूंगा, N C two minus N, और फिर जो है आप बैठ के वहां पे निकाल रहे हैं। लेकिन इसका डायरेक्ट जो है आप सॉल्व करके निकालेंगे तो एक एक्सप्रेशन आता है n into n minus three by two, तो वो जो है वो आपको डायरेक्टली याद रहना चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चंस जो है BITSAT में पूछे जाते हैं कि नंबर ऑफ डायगोनल्स जो है इस शेप के लिए निकालिए, तो ऐसे क्वेश्चंस में हम डायरेक्टली फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते हैं। देन आपका जो मेजर वेटेज पोर्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं वो कैलकुलस, अलजेब्रा और कोनिक्स रहता है, तो इनसे जो है काफी क्वेश्चंस उठने के चांसेस रहते हैं। तो ये एक बड़े बड़े टॉपिक्स है और इनको जो है अच्छे से करके जाना चाहिए। अब आखिरी टाइम पे अगर हम बात करें तो आर डी शर्मा के आप सॉल्व एग्जांपल्स अच्छे तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि देखिए मैथ्स में क्वेश्चंस करने में टाइम लगता है, तो कुछ सॉल्व एग्जांपल्स के सॉल्यूशन देख लिए, कुछ बीच बीच में सॉल्व करते जाइए। इस तरीके से जो है आप सिलेबस को एंटायरली जो है रिवाइज कर पाएंगे लास्ट टाइम पे। साथ ही साथ जो है एनसीईआरटी के एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स को जरूर देख लीजिए, प्लस मिसलेनियस एक्सरसाइजेस को भी देख लीजिए जो कि आपके एनसीईआरटी में गिवन रहती है, ठीक है, at the end of the chapter. तो ये सारी चीजें जो है आपके लिए यूजफुल रहेगी। अब स्पीड बढ़ाने के लिए जैसे कि मैंने बताया था स्मार्ट मेथड्स की भी काफी ज्यादा रिक्वायरमेंट रहती है, जैसे आपके ऑप्शन एलिमिनेशन हो गए, सब्स्टिट्यूशन हो गए, ग्राफिकल अप्रोच हो गया, कुछ निमोनिक्स याद रख सकते हैं आप इनऑर्गेनिक के लिए, और कोई भी और भी जो है ऑल्टरनेटिव अप्रोचेस आपके लिए काम के रह सकते हैं। तो ये सारे स्मार्ट मेथड्स जो है ये हमने वैसे अपनी SPEED SHOT SERIES में भी कुछ कवर करे हैं आपके लिए, जो है JEE Mains के अभी शॉर्ट ट्रिक सीरीज लाए थे उसमें भी कवर करे, तो वो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगी कि आपके स्कोर को बूस्ट कर पाए। तो उन सब की भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्लस बाकी तो यार जिन्होंने Crash Course में ऑलरेडी एनरोल्ड होंगे उनको तो पता ही है कि हमने क्वेश्चन सॉल्विंग सेशन में आपको क्या-क्या चीजें बताई है, तो ये सब चीजें भी आपके लिए यूजफुल जरूर रहने वाली है। बाकी अभी जो है हम रिसेंटली आपके लिए फिजिक्स का जो है एक वीडियो लेके आए थे जिसमें हमने हाई वेटेज टॉपिक्स को डिस्कस किया था। तो वैसे तो जो है आपका पार्टीशन लगभग इक्वल सा रहता है, लेकिन कुछ चैप्टर्स रहते हैं जहां पे फोकस ज्यादा किया जाता है, तो वो चीज मैंने आपको बताई थी। प्लस उन चैप्टर के सब टॉपिक्स भी कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो चीज हमने यहाँ डिस्कस करी थी। तो ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो तुरंत ही जाके देखिए, इसकी भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में जितने यार हम इंपॉर्टेंट चीजें डालते हैं वो सब इंक्लूड कर देते हैं ताकि स्टूडेंट्स कोई भी चीज को वहां पे मिस नहीं करे। अब हम ट्राई करेंगे कि यार केमिस्ट्री और मैथ्स का भी ला पाए, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि हम लगातार JEE Mains के लिए आपके लिए जो है कंटेंट लाते जा रहे हैं, प्लस BITSAT का भी बीच बीच में हो रहा है। अब BITSAT के लिए आपके लिए जो है टाइम कम बचा है, तो BITSAT का ही लगातार जो है आपके लिए मटेरियल फोकस किया जाएगा। जरूर एक बार मेंशन करिएगा अगर आप मैथ्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड वीडियो चाहते हैं इसी तरीके का हाई वेटेज टॉपिक्स का, तो हम जो है पूरा ट्राई करेंगे उसे लाने का। बाकी यार इस, इसी तरीके से जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट कंटेंट लगातार चैनल पे आता रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.